नमस्कार, Maayeka में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे paneer bhurji, जो बहुत ही आसानी से झटपट बनकर तैयार होगी। इसके लिए एक pan में हम वन फोर्थ कप ऑयल डालेंगे और आप चाहें तो इसे घी में भी बना सकते हैं। और फिर इसमें एक टीस्पून जीरा डालेंगे और जब जीरा क्रैकल हो जाएगा तो दो ग्रीन इलायची को आगे से थोड़ा क्रश करके डालेंगे, जिससे उसका फ्लेवर ऑयल में अच्छी तरह आ जाए। अब इसमें हम कटी हुई मिर्च डालेंगे। मैंने, मेरे पास रेड थी तो मैंने ग्रीन और रेड दोनों काट के डाल दी हैं। अब दो बड़े टमाटरों को हम इसमें चॉप करके डालेंगे। टमाटर इसमें आप चॉप करके ही डालें, प्यूरी करके डालने से फिर ग्रेवी इसमें काफ़ी थिन हो जाती है। अब टेस्ट के हिसाब से नमक और आधा टीस्पून हल्दी डालकर हम इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे। और इसके बाद इसे हम ढककर दो मिनट पकाएंगे, जिससे थोड़ा सा ये सॉफ्ट हो जाए। अब इसे खोलकर हम हल्का सा मैश कर लेंगे। बहुत ज़्यादा प्यूरी नहीं करनी है, बस हल्का सा मैश करना है इसे। अब इसमें हम एक बड़ी कटी हुई कैप्सिकम डालेंगे और एक टेबलस्पून इसमें हम अदरक डालेंगे। अगर आपके पास कलर्ड कैप्सिकम है तो आप वो भी इसमें डाल सकते हैं, उनका भी कलर इसमें बहुत अच्छा लगता है। अब इसमें वन फोर टीस्पून पाव भाजी मसाला और एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और एक टीस्पून कसूरी मेथी हल्का सा रोस्ट करके डालें और उसे इसमें फिर डाल के मिक्स कर लें। और मिक्स करने के बाद हम वापस इसे एक मिनट ढककर पकाएंगे, जिससे कैप्सिकम भी थोड़ी सी इसमें सॉफ्ट हो जाए। अब एक टीस्पून धनिया पाउडर और आधा टीस्पून चाट मसाला डालेंगे। अगर आपके पास चाट मसाला नहीं है तो आप इसमें थोड़ा सा अमचूर भी डाल सकते हैं। अब इसमें हाफ के जी पनीर को हम हाथ से मैश करके डालेंगे। भुर्जी में पनीर हमेशा मैश करके ही डालें, क्योंकि उससे इसमें कुछ छोटे और कुछ बड़े चंक्स जो रहते हैं वो देखने में बहुत अच्छे लगते हैं। और अगर आप इसमें पनीर को ग्रेट करके डालेंगे तो फिर वो बहुत मैश हो जाता है और दिखने में अच्छा नहीं लगता है। इसलिए भुर्जी में पनीर को हाथ से रफली मैश करके ही डालें। अब इसे हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे, इसे मसाला और पनीर अच्छी तरह मिक्स हो जाए। फिर इसे हम ढककर धीमी आंच पे दो मिनट पकाएंगे, जिससे पनीर भी अच्छी तरह गर्म हो जाए और वो सारे फ्लेवर्स भी एब्जॉर्ब कर ले।
अब मिक्स मिक्स करने के बाद इसमें हम दो टेबलस्पून बटर डालेंगे और आप चाहें तो बटर की जगह घर की मलाई भी डाल सकते हैं और अगर आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। और फिर इसमें थोड़ा सा टैंगी टेस्ट देने के लिए हम एक टेबलस्पून नींबू का रस डालेंगे और फिर डाल के इसे अच्छी तरह मिक्स कर लें। और अगर आपको भुर्जी थोड़ी सॉफ्ट टेक्सचर की चाहिए तो आप इसमें दो तीन टेबलस्पून दूध या फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हैं इस स्टेज पे। अब हमारी paneer bhurji बनकर तैयार है। इसे आप roti, paratha किसी के साथ भी एंजॉय करें। और अगर आपकी लेफ्ट ओवर भुर्जी है तो आप उसको सैंडविच बनाकर भी एंजॉय कर सकते हैं। आई होप कि आपको ये recipe पसंद आई होगी। फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ। तब तक आप अपना और अपनों का ख्याल रखें।